जय हिंद साथियों, क्या हाल है। तो गाइज आज हम जो समझने वाले हैं वो समझने वाले हैं कि आखिर ये नाउन। तो गाइज आज हम जो क्लियर करेंगे वो है नाउन। तो यार यहाँ पर इजी में आपको बहुत ही गहराई से मैं समझाऊंगा और आप समझने का प्रयास कीजिएगा। गाइज यहाँ पर आप सबको दिख रहा है नाउन, और नाउन को हिंदी में हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। ओके, तो गाइज संज्ञा हम किसको कहते हैं, तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इंग्लिश डिफिनेशन लिखा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हिंदी डिफिनेशन मैंने लिखा है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है इंग्लिश में क्या कि a noun is the name of a person, animal, place, thing, idea. ये सब क्या है, नाउन है। नहीं आया ना, बिल्कुल नहीं आया होगा। और हिंदी में यहाँ पर आप समझिए, किसी व्यक्ति, जानवर, स्थान, वस्तु, विचार के नाम को ही हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। अभी भी नहीं आपको आया तो आइए अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, क्लियर हो ही जाएगा आपको कि आखिर ये नाउन होता क्या है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, जरा सा रुक जाइए, जरा सा, जरा सा, जरा सा। तो यहाँ पर आपको एग्जाम्पल में राम दिख रहा है, जी हाँ राम। राम एक क्या है, व्यक्ति है। ओके, राम की जगह पर गाइज हम श्याम भी ले सकते हैं, क्योंकि श्याम भी एक व्यक्ति है, यानी कोई भी आदमी का नाम ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल में समझने के लिए क्या ले रखा है आपको, राम। तो राम हमारे क्या है, व्यक्ति हैं, और व्यक्ति को इंग्लिश में क्या कहते हैं, पर्सन कहते हैं। ये चीज़ क्लियर हुआ, बिल्कुल हुआ। और यहाँ पर है काऊ। काऊ ये क्या है हमारा, ये जानवर है, और जानवर में आप समझ सकते हैं बकरी, कुत्ता, आप भैंस, कुछ भी ले सकते हैं। तो मैंने समझाने के लिए आपको क्या ले रखा है, गाय, यानी काऊ ले रखा है। ओके, तो जानवर को इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं एनिमल कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर आगे हमारा एग्जाम्पल क्या है, दिल्ली। और दिल्ली हमारा क्या है गाइज, स्थान है। स्थान में आप कोई भी स्थान ले लीजिए, आपके एरिया का ही ले लीजिए, आप जहाँ है वही स्थान ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दिल्ली, दिल्ली क्या है हमारा स्थान है, और स्थान को इंग्लिश में क्या कहते हैं, प्लेस कहते हैं। ओके, और यहाँ पर आगे एग्जाम्पल में है बुक, और बुक के जगह पर आप पेन भी ले सकते हैं, टेबल भी ले सकते हैं। और बुक हमारा क्या है गाइज, तो वस्तु है। ओके, तो यहाँ पर वस्तु, वस्तु का इंग्लिश क्या आ जाता है, थिंग। ओके, अब इसके बाद हमारा क्या आ जाता है एग्जाम्पल, ऑनेस्टी। ऑनेस्टी, यहाँ पर ऑनेस्टी लिखा आता है लेकिन ऑनेस्टी पढ़ा जाता है। तो ये हमारा क्या है, विचार है, और विचार को इंग्लिश में क्या कहते हैं, आइडिया कहते हैं। और इसके बाद है, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, जरा सा इसको क्लियर करते हैं। हाँ, तो इसके सामने आप देखेंगे तो किसी व्यक्ति, जानवर, स्थान, वस्तु, विचार के नाम को ही हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। मतलब हम आपको ये कह रहे हैं कि यहाँ पर आपके सामने जितने भी नाम दिख रहे हैं, ये जो आपके सामने जो नाम दिख रहे हैं कौन, तो ये जो नाम आपको दिख रहे हैं ना, यही आपके नाम आपको क्या कहलाते हैं, संज्ञा कहलाते हैं। यानी आसानी से कहा जाए तो दुनिया का कोई भी नाम आपको संज्ञा कहलाता है, और संज्ञा का इंग्लिश क्या होता है, नाउन होता है। तो आप इजी वे में समझ सकते हैं।
तो यहाँ पर इंग्लिश में डिफिनेशन है और हिंदी में भी। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो इजी वे में लिख लीजिए यार, वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए और एग्जाम्पल से भी आप समझ ही गए होंगे। तो यहाँ पर आसानी से इसको लिखिए, ठीक है। और मैंने सिंपल से कह ही दिया है क्या कि दुनिया का कोई भी नाम, यानी नाउन क्या है, एक नेमिंग शब्द है यार, ठीक है। जो हम सोचते हैं ना, जो हम बोलते हैं, जो हम समझ सकते हैं कि वो नाम है, तो वही नाम ही क्या है, तो गाइज वही नाम ही आपको क्या है, इजी में आप समझिए नाउन है, ओके। और यहाँ पर मैंने और एक सेकेंड यार, देखो होता क्या है, अगर किसी चीज़ का कोई नाम नहीं होता तो क्या आप उसको पहचान पाते? नहीं पहचान पाते। आपके सामने एक पेन है, ओके, अगर पेन का नाम नहीं होता कि ये पेन है तो क्या आप पहचान पाते? नहीं पहचान पाते। तो पेन हमारा क्या है, एक नाम है। आप जैसे कोई भी सामान लेते हैं, जैसे टेबल, कुर्सी, इस तरह आप आलू, टमाटर, बैगन, हरी मिर्च, ये सब आपको क्या लगता है ये सब नाम है? जी हाँ, बिल्कुल नाम है, क्योंकि अगर उस सब का नाम नहीं होता तो हम नहीं जान पाते कि वो सामान क्या है। जैसे आलू का आलू नाम नहीं रहता तो हम जानते कि वो आलू है, नहीं जानते। तो हर चीज़ का नाम होता है, किताब हो गया, कलम हो गया, कॉपी हो गया, घोड़ा हो गया, भैंस हो गया, ए, जिराफ हो गया, ये सब क्या है, ये नाम ही है। तो जो आपको लगता है कि नाम है, वही नाम आपको क्या है, नाउन होता है। तो नाउन से रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो आप समझ ही गए होंगे। सिंपल सा क्या लिख रखा है तो यहाँ पर समझिए, यहाँ पर मैंने लिख क्या रखा है इजी में और कि a noun is the name of anything, ये भी आपका सिंपल परिभाषा है। मतलब यहाँ पर है कि कुछ भी नाम आपको क्या है, यहाँ पर संज्ञा है, ओके। तो यार संज्ञा आपको लगता है बिल्कुल आ ही गया होगा। अब देखो यार, समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर ही निर्भर करता है। अगर हम कितना भी बकते हैं, अगर आपको समझ नहीं आता है तो सिर्फ आपका गलती है। तो गाइस चलिए आज के इस वीडियो से इतना ही। अगर आपको यहाँ तक की जानकारी में अगर आपको कोई भी चीज़ अच्छा लगा हो तो यार कुछ नहीं, हमें सपोर्ट की ज़रूरत है। अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो यार प्यारा सा एक सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।